गाइस कैसे हैं आप लोग? आ, मुझे काफ़ी लोग बोलते रहते हैं कि आ, ऐसा कोई स्ट्रेटजी बनाओ जहाँ पे आपको मार्जिन कम देना पड़े और प्रोबेबिलिटी काफ़ी हाई हो। या ऑब्वियसली ऐसे मार्केट में Strategies हैं, अगर आप स्मार्टली ट्रेड करेंगे तो ऐसे Strategies हैं। आ, जिसमें मैंने अगर मैं दस बार ये स्ट्रेटजी इंप्लीमेंट करता हूँ तो मैं सात से आठ बार ये प्रॉफिट में निकलता हूँ, ठीक है। और एक टाइम ऐसा आता है कि अगर ये गिर जाता है तो मैं उसको Hedging करता हूँ, पर मैं लॉस में तो नहीं निकलता हूँ, ठीक है। आप ऐसे स्ट्रेटेजी, ये ऐसी स्ट्रेटेजी है जहाँ पे आप प्रॉफिट में निकल सकते हो अगर आप स्मार्टली ट्रेड करेंगे तो, ठीक है। मैं आपको ये बेसिक थोड़ा समझा देता हूँ इसमें क्या होता है। कॉल और पुट, आपको कॉल का मतलब तेज़ी, पुट का मतलब मंदी। मतलब क्या हुआ, कॉल मतलब bullish, your bullish into the market, और पुट आप जब बाय करते हो तो वो you are bearish into the market. आप देखेंगे तो 215 का कॉल ऑप्शन मैं जुलाई का बाय कर रहा हूँ, ओके। तो इसका ब्रेक इवन कितना आएगा गाइस, 10 पॉइंट आपको 215 प्लस 10.75 प्लस करना है, तो इसकी ब्रेक इवन आपको आएगी 225.75, ठीक है। ये जुलाई का है, ये जुलाई का है, ठीक है। और यहाँ का आप इसको जून का two hundred, two hundred and twenty plus आप प्रीमियम कितना पे कर रहे हो, 5.6, तो आप इसको प्लस करिए तो इसकी ब्रेक इवन जून की आएगी 225.6, ओके। एक एग्जांपल ले लीजिए, अगर ये ऊपर जा रहा है तो आप प्रॉफिट में ही निकलोगे, अगर ये नीचे जा रहा है तो आप हेज कैसे करोगे वही मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो अगर ये ऊपर जा रहा है तो ऑब्वियसली आप प्रॉफिट में निकलोगे, अच्छा खासा प्रॉफिट में निकलोगे, क्योंकि ये जो जुलाई का जो प्रीमियम होता है ना गाइस, ये जल्दी घटता नहीं है, ये आप ध्यान में रखना। क्योंकि क्या होता है, ये आप लॉन्ग अगर, अगर आईटीसी गिरता है तो ये, ये जो, ये मैंने जो जून शॉर्ट किया ना, ये भी गिरेगा, ओके। और आईटीसी मतलब जून जुलाई का भी गिरेगा और जून का भी गिरेगा, पर अगर जून का गिरता है तो आप प्रॉफिट में आओगे, जुलाई का गिरता है तो आप इतना डिक्लाइन नहीं होगा, ये आप ध्यान रखना। इसमें इस, इसमें क्या फ़ायदा है मैं आपको बताता हूँ। अभी देखिए इसमें आपकी रिस्क जो है ना वो सिर्फ 5.6 की है, आपको 10.75 मतलब 5.15 की रिस्क है दो महीने के लिए। कैसा मैं बताता हूँ, ओके। आपको इसको हेज कैसे करना है मैं बताता हूँ। इसमें आपको क्या करना है, अगर ये 215 दो मतलब यहाँ पे अगर आप ब्रेक, ब्रेक इवन चेक करोगे तो 210 दिखा रहा है, मतलब 210 के ऊपर आप प्रॉफिट में ही निकलोगे जून में, ओके। उसके नीचे तो आप लॉस में नहीं जाओगे, इतना आप ध्यान रखना, अच्छा खासा प्रॉफिट होगा। अगर ये 210 के नीचे निकल जाता है तो आप कैसे प्रोटेक्ट करोगे इसको, ये जो प्रीमियम है ना गाइस, ये आपको 215 का जो जुलाई है ना उसको आपको कुछ करना नहीं है, वो वैसा ही रहेगा, वो माइट भी 7.5 आ जाएगा या एट रुपीज़ आ जाएगा और ये आपको पूरा प्रॉफिट दे देगा। मतलब ये इसका मतलब क्या है, जब आप शॉर्ट करते हो ना, ये 220 के ऊपर नहीं जाता है ना, तो ये पूरा का पूरा आपके प्रीमियम आपके पॉकेट में आ जाता है, ठीक है। 5.6 आपके पॉकेट में आ जाता है। अगर आपको लगता है कि आपने investment इतना किया, आप इसको माइनस करिए तो भी आपको, आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है। अगर आपको सेवन टू एट परसेंट भी प्रॉफिट हो रहा है या टेन परसेंट मिल रहा है, आप लेके निकल सकते हो, ठीक है। ये ऐसी स्ट्रैटेजी है जिसमें मैंने लोगों को देखा है कि थर्टी फोर्टी परसेंट भी अच्छा प्रॉफिट बनाते हैं, ठीक है। इसमें अगर ये, इसमें एक ड्रॉबैक है, अगर ये गिरता है, कंटिन्यूसली गिरता है, तो सिर्फ आपको Hedging करना है, आपका पैसा जाने का प्रोबेबिलिटी बहुत कम है। इसमें आपको सिर्फ Hedging करना है। कैसे करना मैं बताता हूँ, ओके। आपको ये जब आप 210 के नीचे जाता है ना, जुलाई जून में, जून तक आपको देखना है, जून थर्टी, अगर जून थर्टी तक एक एग्जांपल ले लो, ये अगर 210 तक आ गया, ओके, तो आपके पास जुलाई तो है, वो जुलाई आपका आठ रुपया या साढ़े सात रुपया चलता रहेगा। अभी आप इसमें ढाई रुपये में लॉस हो, बराबर ढाई रुपया इधर लॉस हो, और आप 220 में तो ऑलरेडी साढ़े पाँच रुपया बना लिए हो। तो या तो आपके पास एक ऑप्शन है कि वो साढ़े पाँच रुपये और ढाई रुपया माइनस करो, आपको ढाई रुपया प्रॉफिट मिल रहा है, आप लेके निकलो। या तो अगर आपको लगता है कि हाँ वो ढाई रुपया भी चाहिए और आपको जुलाई में भी आपको इसको Hedging करके प्रॉफिट बनाना है, तो आप ये करिए। आप क्या कर सकते हैं, इसकी ब्रेक इवन कितनी आ रही है, 225 की आ रही है, बराबर, ठीक है। तो जब ये, जब ये धीरे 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 ये ऊपर आएगा तब आपको ये प्रोबेबिलिटी देगा। तो इसका आपको जुलाई का 220 का या तो 225 का आपको इसका कॉल ऑप्शन सेल करना है, ओके, क्योंकि आपने इसका बाई किया, बराबर, इसका आपने बाई किया दस रुपये पचहत्तर पैसे पे, तो आपको जुलाई का अगर दो ये आपको करीबन पाँच रुपया या अगर पाँच रुपये में मिल रहा है या चार रुपये में मिल रहा है, वो आप उसको सेल कर दीजिए, ओके। तो इससे क्या होगा गाइस, आपने ऑलरेडी ढाई रुपया बना लिया है प्रॉफिट, ओके। आपको यहाँ पे आपने साढ़े पाँच रुपये दिया तो वहाँ पे आपको साढ़े पाँच रुपये आ गया है, और ये अगर ऊपर चला जाता है तो ये 225 तक आएगा ना, 225 तक आएगा तब तक आप, आप लॉस में ही नहीं निकलोगे। ये पूरा का पूरा प्रीमियम आपको ये भी पॉकेट में आ जाएगा और साथ ही साथ अपना प्रीमियम भी आप बचा लोगे, मतलब 215 वाला भी आप जुलाई का बचा लोगे और ये, ये भी आप जून में भी प्रॉफिट बना रहे हो और जुलाई में भी बना रहे हो। तो आपको ये ध्यान रखना है कि 225 का आपको सेल करना है जुलाई का, ठीक है, क्योंकि इसकी ब्रेक इवन 225 की आ रही है। तो जो भी प्रीमियम आता है, जैसे साढ़े तीन रुपया आ रहा है प्रीमियम, आप उसको शॉर्ट कर दीजिए और 215 का जैसा है वैसा ही रहने दीजिए। अगर आपको लगता है ये और गिर रहा है और गिर रहा है, ओके, और आपके पास टाइम वैल्यू कम है, तो आप क्या कर सकते हैं, जैसे जैसे ये साढ़े तीन रुपये वाला जो 225 का कॉल ऑप्शन है फार हो राइट, तो आपको क्या करना है, आप ये दो सौ, दो सौ पच्चीस वाला जो कॉल ऑप्शन है इसको आप बुक करके 220 में शिफ्ट हो रही हो जाइए, तो आपको ये वापस आपको साढ़े तीन रुपये में मिलेगा या ढाई रुपये में मिलेगा, जो भी मिलेगा आप उसको धीरे धीरे शिफ्ट करिए, एकदम क्लोज में मत आइए। और आप टाइम वैल्यू देखिए, तो इससे क्या होगा, आपने जो investment किया आपको ये देखना है कि आपको साढ़े पाँच रुपया पूरा कवर हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ये आपको, ये ऐसी स्ट्रेटजी है गाइज, मैंने इसमें काफ़ी अच्छा profit बनाया है और आ, इसको Hedging पर्सपेक्टिव के हिसाब से काफ़ी काम आती है। इसमें आप Margin देखिए, सिर्फ आपको चौबीस हज़ार देना है, ओके, और इसमें प्रोबेबिलिटी करीबन 50 टू 70 परसेंट की दिखा रही है। अगर आपका ये सक्सेसफुल हो जाता है ना तो चौबीस हज़ार में आपको कोई सामने से पंद्रह हज़ार नहीं देगा, ठीक है। आपको सिर्फ आपके तरीके से आप स्मार्ट ट्रेडिंग अगर आप करते हो तो ही आपका पैसा बनेगा, ये आप ध्यान रखना गाइस। आप Hedging करते हो तो आप ऐसा Hedging करिए जहाँ पे आपको Margin कम देना पड़े और स्मार्ट ट्रेडिंग से आपको आपकी जो लॉस है वो आप कहीं ना कहीं आप कवर कर लो और निकल जाओ, ओके। और गाइज मैं आपको अभी भी आपको बता देता हूँ, जो भी मैं ये जो videos बनाता हूँ या इम्प्लीमेंट करता हूँ, ये मैं आ, आ, लोगों के लिए बनाता हूँ जो जो बिगिनर्स हैं, जो समझना चाहते हैं, और ये मोस्टली मैं educational purpose के लिए बनाता हूँ। तो इसमें आप agressive trading मत करना, जिसमें आपको ऐसा नहीं हो जाए कि आपने नेकेड कॉल ले लिया, हाँ मैंने बोल दिया इसके लिए आपने नेकेड कॉल ले लिया, आपने प्रॉपर उसको हेज को लॉस दे दे, दे देगा, जिससे आपको लॉस हो सकता है। तो आप ऐसा कभी ट्रेड मत करना जहाँ पे आपको अगर अंडरस्टैंडिंग नहीं है। ये ये सिर्फ ऑप्शन जो जानते हैं आ, उस ठीक है, उनको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आएगा। जो ऑप्शन नहीं जानते हैं वो आप बेसिक उसको समझिए कि क्या होता है, कॉल पुट क्या होता है। आप ये अगर एक बार अंडरस्टैंड करेंगे, अगर उसकी ब्रेक इवन समझ जाओगे ना, तो ये स्ट्रेटेजी आपको आराम से समझ में आ जाएगा। तो मैं उसकी बिगिनर्स के लिए वापस एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें आ, मैं वहाँ पे अपडेट कराऊंगा कि एग्जैक्टली कहाँ पे आपको ब्रेक इवन देता है, आपको कितना profit शूटअप हो सकता है। तो वो सब मैं इम्प्लीमेंट नेक्स्ट videos में करूँगा, ठीक है। Thank you so much guys.